How to fix Samsung M12 mobile reset not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के जो डिवाइस है उसमें मोबाइल रीसेट प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप रीसेट करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपके जो मोबाइल है वो रीसेट होने का नाम नहीं ले रहा है, ठीक है, किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ रहा है, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको रीसेट करना है। रीसेट करने का भी दोस्तों कई सारे तरीके होते हैं, ठीक है, तो वो तरीके भी बताऊंगा और मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। वीडियो शुरू करने से पहले बस जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करना है और अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर रीसेट नहीं हो रहा है तो आप अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए। पावर बटन पे क्लिक करके रखिए, रिस्टार्ट पे क्लिक करके मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद चेक करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो मोबाइल के सेटिंग पर जाए, ठीक है, स्क्रॉल डाउन करें, जनरल मैनेजमेंट पर जाके दोस्तों आपको रीसेट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करना है। रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके आपको मोबाइल पासवर्ड भर देना है और उसके बाद कंप्लीट सेटिंग को रीसेट करके देखना है, ठीक है। कंप्लीट सेटिंग को रीसेट करना है और उसके बाद दोबारा से आप चेक करके देख सकते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो आप जा सकते हैं नेक्स्ट सॉल्यूशन पे, ठीक है। तो नेक्स्ट सॉल्यूशन दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों हमने मोबाइल को रिस्टार्ट कर दिया, सेटिंग को रीसेट कर दिया। अभी दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करके देखिए, ठीक है। तो आपको कैसे करना है, पावर बटन को प्रेस करके रखिए, टैप एंड होल्ड, ठीक है, तो आपको ये ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, पावर ऑफ के बटन पे इसको दोबारा से दबा के रखना है। ये रहा दोस्तों आपका सेफ मोड। तो सेफ मोड के जो ग्रीन ऑप्शन है उसमें क्लिक करें और आपके मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा। जब सेफ मोड पे रिबूट होगा तब दोस्तों मोबाइल से सारे एप्लीकेशन को क्लोज़ करें। उसके बाद जाइए सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन करके जनरल मैनेजमेंट पर क्लिक करें, रीसेट ऑप्शन सेलेक्ट करें, फैक्ट्री डेटा रीसेट पर जाके आपको रीसेट पर क्लिक करना है, मोबाइल पासवर्ड भर देना है और उसके बाद रीसेट हो जाएगा, ठीक है। बस आपको मोबाइल के पासवर्ड ही भरना होता है और दूसरा कोई चीज़ आपको नहीं भरना है, ठीक है। उसके बाद आपका जो यहाँ पे प्रॉब्लम है वो भी फिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने mobile reset not working problem fix कर सकते हैं। बाय एनी चांस अगर सॉल्व ना हो तो आपका जो सॉफ्टवेयर है उसको चेक करें, ठीक है। मोबाइल सॉफ्टवेयर को चेक करें, अगर सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पर बता रहा है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोबारा से रीसेट प्रोसेस को फॉलो करें, आपका मोबाइल रीसेट हो जाएगा, प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा।
और दोस्तों यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग पे कहा था कि रीसेट करने का तरीका क्या-क्या होते हैं। एक तो होते हैं दोस्तों आप मोबाइल से इस प्रकार से जाके रीसेट कर सकते हैं, general management reset, factory data reset, जो कि आप अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। दूसरा जो है मोबाइल को बंद करके आपको क्लिक करना होता है आपके पावर डाउन बटन पे, ठीक है, आई मीन पावर बटन पे और वॉल्यूम डाउन बटन पे एक साथ, और उससे आप हार्ड रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। मोबाइल को बंद करना है, उसके बाद volume down and then power button, दोनों को एक ही साथ में क्लिक करना है और हार्ड रीसेट कर देना है। और दोस्तों वहाँ पे जब आप जाओगे जाएंगे उस पेज में, ठीक है, कंट्रोल करने के लिए आप वॉल्यूम बटन से अप डाउन कर सकते हैं और पावर बटन से आप ओके यूज़ कर सकते हैं, तो ये भी आप कर सकते हैं। अभी तीसरा जो ऑप्शन है यहाँ पे वो होगा दोस्तों पीसी के थ्रू। आप किसी भी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप में जाओगे या फिर कोई भी downloading centre, okay downloading centre पे नहीं होगा, कोई भी मोबाइल के शॉप में अगर आप जाते हैं तो वहाँ से भी दोस्तों आप कर सकते हैं, ठीक है, फ़ोन को कंप्लीट फ्लैश कर सकते हैं, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन है आपके पास में, आप सर्विस सेंटर पे भी जाके कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कतें आपको नहीं होगा। तो ये था दोस्तों आपका मोबाइल रीसेट प्रॉब्लम सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.